पे बात करने आया हूँ।
यार बहुत कम आवाज़ आ रही है, थोड़ा ऊँचा बोलें आप प्लीज़।
हाँ, मैं बोल रहा हूँ कि मैं अभी ह्यूमैनिटी पे बात करने आया हूँ।
हैं?
सर, फिर भी बहुत कम आवाज़ आ रही है।
भाई खाना खाए <laughs> भाई खाना खाए तो खाना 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 खा के आए हो भाई?
हेलो। हाँ हाँ आया हूँ।
हाँ, बस फिर ज़ोर से बोलो, चलो।
हाँ, मैं मतलब अभी ह्यूमैनिटी पर बात करने आया हूँ।
ओके।
अच्छा।
तो मैं ये बोलना चाहता हूँ तो मैं ये बोलना चाहता हूँ कि इस्लाम में मतलब जो ह्यूमैनिटी का जो रूल्स बनाए हैं ना, वो मतलब अपने रिलीजन के फायदा के हिसाब से बनाए हैं, पर जो असल
ठीक कीजिए।
हैं?
में जो सच है उसके हिसाब से नहीं है। मतलब मेरे को ऐसा लगता है।
सही है। अच्छा किया आपने ये बात कह के। अ, ज़रा बताएँगे कि जो असली रूल ह्यूमैनिटी वाले हैं, वो कौन से होने चाहिए?
वो मतलब जो लॉजिकली जो सही हो और मतलब जो सबको फायदा पहुँचे और किसी का नुकसान।
एग्ज़ाम्पल दीजिएगा प्लीज़। एग्ज़ाम्पल एग्ज़ाम्पल दीजिएगा।
एग्जाम्पल, हाँ, जैसे इस्लाम में एक रूल है कि कोई इस्लामिक देश में नॉन मुस्लिम प्राइम मिनिस्टर या कोई लीडर नहीं होता।
भाई इस्लामी तो आपको हो गया ना, मु- बुद्धिस्ट मंक साहब माफ़ी चाहता हूँ क़ता कलामी की। आप वो तो हो गया कि आपको अच्छे नहीं लगते। मुझे जो अच्छे लगते हैं, जो आप समझते हैं ना कि सही हैं, उसकी कोई एग्ज़ाम्पल दीजिए मुझे।
हाँ, तो मतलब एक देश में अगर कोई लीडर बनना चाहता है तो वो अपने मतलब टैलेंट के हिसाब से उसको बनाना चाहिए। मतलब वो मुस्लिम है नॉन मुस्लिम है इसको देख के नहीं बनाना चाहिए।
हैं? हिरन?
नहीं नहीं, मतलब कोई अगर देश में अगर प्राइम मिनिस्टर कोई बनना चाहता है तो उसके टैलेंट के हिसाब से बनाना चाहिए, ना कि उसके रिलीजन के बेसिस पे। और इस्लाम में ऐसा नहीं है।
ये किसने तय किया है? किसने तय की है ये बात?
ये लॉजिक नहीं देखिए, मतलब जो उसका हकदार है उसको मिलना चाहिए ना वो पोजीशन।
नहीं, लॉजिक कौन-सी लॉजिक ने की है? डिडक्टिव लॉजिक ने, इंडक्टिव लॉजिक ने? क्योंकि डि- अगर आप डिडक्टिव की बात करेंगे तो मैं अभी आपको गलत साबित कर देता हूँ।
नहीं नहीं नहीं, ये मतलब ह्यूमैनिटी का लॉजिक।
ह्यूमैनिटी का लॉजिक क्या होता है?
मतलब ह्यूमंस को इक्वली ट्रीट करना।
ह्यूमन्स को आप इक्वल ट्रीट करते हैं?
हाँ, मतलब उनके टैलेंट के बेसिस पे इक्वली ट्रीट किया जाए। मतलब उसका अगर टैलेंट इतना है तो उसको वो पोजीशन मिलना चाहिए, ना कि रिलीजन उसका अलग है तो उसको नहीं देंगे, ऐसा नहीं।
हाँ, तो ये तो इस इस पे तो हम एग्री करते हैं। लेकिन जब आप बात करते हैं टैलेंट की तो उसके साथ-साथ कैपेसिटी भी होती है। ऐसी ही बात है?
हाँ वही टैलेंट कैपेसिटी, हाँ वही बोल रहा हूँ।
हाँ, कैपेसिटी उसकी बात है। अब एक मुस्लिम कंट्री में अगर एक नॉन मुस्लिम को आप प्राइम मिनिस्टर बनाते हैं, जो कि मुस्लिम नहीं है और वो मुल्क बना है इस्लाम के नाम पे, वो मुल्क बना है इसलिए कि वहाँ पे इवन जो माइनॉरिटीज़ को जो राइट्स मिले, जो कि उनके एब्सोल्यूट राइट्स हैं, कोई मुस्लिम उनसे ले नहीं सकता, वो भी रिलिजन के ही दिए हुए हैं।
तो आप एक नॉन मुस्लिम से एक्सपेक्ट करेंगे कि वो नॉन मुस्लिम होते हुए 2 चीज़ें, नंबर 1 ये कि वो नॉन मुस्लिम हो के वो मुस्लिम्स के एक्ट पे सही बिहेव कर सकता है और नंबर 2 ये कि जब वो मेजॉरिटी मुस्लिम कंट्री में इस्लाम मुसलमानों के लिए रूल्स बनाएगा, तो हर दफ़ा वो अपने रिलिजन के खिलाफ जा रहा होगा या अपने सिस्टम ऑफ बिलीफ के भले वो एथियस्ट ही क्यों नहीं है, उसके खिलाफ जा रहा होगा। तो ये उसके साथ इंसाफ होगा, ये मुसलमानों के साथ इंसाफ होगा कि एक ऐसा आदमी जो उनके दीन को समझता ही नहीं है, वो उनके लिए फैसले करे, जबकि उन्होंने मुल्क बनाया इसलिए कि वहाँ पे हर चीज़ इस्लामी हो। ये तो लॉजिक आपकी यहीं पे ख़त्म हो गई।
नहीं अगर फिर भी मतलब वो सबसे सब कुछ सही से करेगा तो बनाना चाहिए।
ये तो होगी आपकी ज़ाती राय ना, आपने लॉजिक की बात की थी। लॉजिक तो अगर इस पे डिडक्टिव लॉजिक अप्लाई करें तो बात तो यहीं पे ख़त्म हो जाती है। प्रेमिस नंबर 1 कि जो अपने एक सिस्टम को समझता है वो उसको बेस्ट वही आदमी उसको एग्जीक्यूट कर सकता है। प्रेमिस नंबर 2 जो नॉन मुस्लिम्स होते हैं वो इस्लामिक सिस्टम को उस तरह से नहीं समझते। देयरफॉर नॉन मुस्लिम को इस्लामी सिस्टम का रूलर नहीं होना चाहिए। डिडक्टिव रीजनिंग टोटली आपके खिलाफ जा रही है जो डिडक्टिव लॉजिक है।
और अगर ऐसा देखा जाए तो मुस्लिम को भी मतलब नॉन मुस्लिम देश में लीडर नहीं बनना चाहिए।
अगर उनका ये रूल है तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊँ, रूलर कहीं पे भी नहीं बना करता जो सिस्टम के खिलाफ होता है। मिसाल के तौर पे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ।
हाँ।
पाकिस्तान में हमारा ये कॉन्स्टिट्यूशन है कि जो नॉन मुस्लिम है वो मुल्क का प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट नहीं बन सकता। ये इस बेस पे है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अलाउ नहीं करता क्योंकि रिलीजन इज़ इम्पोर्टेंट थिंग। अब रिलीजन को आप साइड पे रख दें, किसी और मुल्क में चलते हैं, ऐसे मुल्क में चलते हैं जहाँ पे रिलीजन इंपॉर्टेंट नहीं है, वहाँ पे फॉर एग्जांपल कैपिटलिज्म इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी कैपिटलिस्ट कंट्री में जाके किसी सोशलिस्ट से कहें, एब्सोल्यूट सोशलिस्ट जो है, ये जो बने हुए हैं ना आजकल के जो जो सोशलिस्ट है, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, जिनको आ, कहा जाता है जो आ, क्या उसे माफ़ी चाहूँगा टर्म मेरे जहन से निकल गई है, जो एक्चुअल प्योर सोशलिस्ट हैं। आप कैपिटलिस्ट मुल्कों में जाके कहें कि आप इन्हें कहें कि आप इनको इजाज़त दें कि आपके प्राइम मिनिस्टर बन जाए, प्रेसिडेंट बन जाएं, वो हंसते हुए आपको वहां से निकाल देंगे, इसलिए कि वो कहेंगे कि इनको कैपिटलिज्म का क्या पता है, ये तो सोशलिस्ट आइडियोलॉजी ही और है, ये नहीं बन सकते। अब वहां पे रिलीजन की इंपॉर्टेंस नहीं है, लेकिन वहां पे इकोनॉमिक सिस्टम्स की इंपॉर्टेंट है। देयरफॉर एक इकोनॉमिक सिस्टम का आदमी दूसरे मुल्क में जो जो प्रीडोमिनेंट इकोनॉमिक सिस्टम है वो उसमें नहीं जा सकता, उसको प्राइम मिनिस्टर वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो मुझे ये बताएं, ये कौन सी लॉजिक है कि ऐसे कंट्रीज जहां पे रिलीजन की अहमियत नहीं है उनकी एग्जांपल आप ठोंस रहे हैं ऐसे कंट्री पे जहां पे रिलीजन की अहमियत है? What kind of logic is that?
पर टर्की में देखो ना, वहां पर तो वो सेकुलर देश है ना, वो मुस्लिम भी है और सेकुलर भी है। ऐसे देशों का आप क्या कहना चाहेंगे?
जो सेकुलर देश है उसका स्टैंडर्ड आप पाकिस्तान जैसे मुल्क पे क्यों अप्लाई करेंगे? पाकिस्तान तो सेकुलर नहीं है।
हाँ वो पाकिस्तान, हाँ उसके लिए आप बोल सकते हैं, पर टर्की में तो है ना, वहाँ पे अगर नॉन मुस्लिम चाहे तो बन सकता है क्या प्राइम मिनिस्टर?
हुँ? तो उनको उन्होंने कौन सी और वो तुर्की की एग्जांपल आप इसलिए ना दिया करें कि तुर्की ने इस्लामिक वैल्यूज़ को रिक्लेम किया है कोई लगभग सौ साल के बाद। सिस्टम वहाँ पे भी परफेक्ट नहीं है, दैट इज़ ट्रू, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता बिट बाय बिट उसको रिक्लेम कर रहे हैं। तो टर्की एक ट्रांजिशनल फेज में है, अठारह बीस साल का उनका एक प्रोसेस चल रहा है, मुमकिन उनको दस पंद्रह साल और लग जाएं, लेकिन they are heading towards that. मतलब इसमें कौन सी आपने इसमें कोई ऐसी खास बात कह दी कि जिससे कोई लॉजिक डिफीट हो रही है, जबकि लॉजिक टोटल आपके अगेंस्ट जा रही है, टोटल ही।